हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने चैनल के ऊपर एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप NEET 23 के लिए आवेदन करने वाले हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बहुत सी बातों को कवर करने वाले हैं, जैसे कि सेफ स्कोर आपको एटलीस्ट कितना चाहिए जिससे कि आप अपनी डॉक्टरी का सपना जो है पूरा कर सकोगे। साथ में दोस्तों कट ऑफ क्या रह सकती है, पिछले साल की कट ऑफ एनालिसिस भी इस वीडियो में हम करने वाले हैं MBBS BDS के लिए, और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिएंगे दोस्तों, जो मेन क्वेश्चन आपका रहता है कि कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर के और साथ में आपका ड्रॉप या फिर गैप सर्टिफिकेट को लेकर के। और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको पता होना चाहिए कि आपका एग्ज़ाम कब होगा दोस्तों। तो एग्ज़ाम के लिए अभी तक कोई भी ऑफिशियल डेटा नहीं आया है और जहाँ तक लग रहा है दोस्तों आपका exam postpone तो ज़रूर होगा, वो एक महीने होगा या फिर कम होगा या फिर ज़्यादा होगा दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे। क्योंकि जब आपका मई में एग्ज़ाम होता है तो दिसंबर में आपके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाते हैं। फरवरी स्टार्ट हो चुका है लेकिन आपके एप्लीकेशन फॉर्म अभी तक नहीं आए हैं दोस्तों। तो इस वीडियो में इन सभी बातों के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी की अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा दें, क्योंकि दोस्तों NEET 23 से जुड़ी पल पल की अपडेट सबसे पहले हम आपको अपने चैनल पर प्रोवाइड करवाने की कोशिश करेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो देखिएगा दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं सेफ स्कोर की। आप सभी जानते हैं अगर आपको डॉक्टर बनना है दोस्तों, NEET के थ्रू ही आप डॉक्टर बन सकते हैं। ये दो तीन सालों से ये रूल जो है लागू हो चुका है दोस्तों। कोई भी एग्जाम हो आपको NEET देना अनिवार्य वहाँ पर कर दिया गया है। तो सेफ स्कोर की बात करें दोस्तों, सबसे पहले अगर MBBS की तो कम से कम दोस्तों आपके 550 प्लस नंबर होने ही होने चाहिए। मैं जनरल कैटेगरी के बिहाफ पर बात कर रहा हूं दोस्तों। और दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पिछले साल की कट ऑफ क्या रही थी। देखिएगा दोस्तों, MBBS की बात करें तो 596 दोस्तों government medical कॉलेजों की मैं बात कर रहा हूं, लेकिन दोस्तों आपके इससे थोड़े से कम नंबर भी होते हैं तो प्राइवेट कॉलेज में अच्छे बजट वाले कॉलेजेस जो हैं, जहां पर आपको ठीक-ठाक बजट में कॉलेज मिल जाते हैं दोस्तों, तो वो कॉलेज हम जो है आपको प्रोवाइड, उनकी लिस्ट जो है प्रोवाइड करवाते रहते हैं अपने चैनल पर। आपने लास्ट ईयर देखा भी होगा और काफ़ी बच्चों को जो है हमने कॉलेज दिलाया भी है। तो 596 पर दोस्तों आपको MBBS अनरिजर्व कैटेगरी में मिल गया था और ई डब्ल्यू एस पाँच सौ पचानवे, ओ बी सी पाँच सौ छियानवे। तो इनकी दोस्तों तीनों की लगभग एक जैसी ही कट ऑफ रहती है। स्टेट वाइज कट ऑफ भी हम आपको आने वाले टाइम में प्रोवाइड करवाएंगे कि क्या रही है। एस सी कैटेगरी की बात करूँ तो चार सौ चौवन आपकी कट ऑफ रही है और एस टी कैटेगरी की चार सौ तेईस ये MBBS की है। BDS की 547 अनरिजर्व कैटेगरी की, ई डब्ल्यू एस की 545, ओ बी सी की 545, एस सी की 408 और एस टी की 345। ये government कॉलेजों की BDS की कट ऑफ है दोस्तों। बाकी दोस्तों अब की बार कितना आपको जो है कट ऑफ में वेरिएशन देखने को मिल सकता है, तो MBBS के लिए आपको 570 से 590 अगर आपको government में एडमिशन लेना है, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि एनएमसी बिल भी 2023 में लागू हो जाए और साथ में दोस्तों सीट भी आपकी जो है काफ़ी इंक्रीज हो गई है। लास्ट ईयर के लास्ट में दोस्तों आपने देखा होगा जो सीट मैट्रिक्स जो है वो है काफ़ी उसमें सीट इंक्रीमेंट देखने को मिला है। तो ये आपकी 570 से 590 अनरिजर्व कैटेगरी, EWS, OBC की कट ऑफ आपको देखने को मिल सकती है। एससी और एसटी कैटेगरी के दोस्तों 400 से प्लस और 450 के इन बिटवीन कहीं ना कहीं आपकी कट ऑफ रहने वाले हैं। BDS की बात करें दोस्तों तो 535 आपकी अनरिजर्व कैटेगरी, 530 EWS और OBC कैटेगरी, 400 और 330 एससी और एसटी कैटेगरी की कट ऑफ आपकी रह सकती है। अब दोस्तों हम मेन जो आपके डिस्कशन है उन पर बात करते हैं कि आपको जो है कास्ट सर्टिफिकेट क्या नया बनवाना है या पुराने वाला चल जाएगा। तो दोस्तों जो नई गाइडलाइन आई है उनके अकॉर्डिंग अगर आप चलें तो आपके पास जो है 2023 के अंदर बना हुआ कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर अभी आपके पास नहीं है तो आप डिक्लेरेशन फॉर्म डाल सकते हैं कि जब मेरा एडमिशन होगा जिस भी कॉलेज में तो मैं अपना नया कास्ट सर्टिफिकेट उनको प्रोवाइड करवा दूंगा और आप दोस्तों साइबर कैफ़े पर जा कर के अपना नया सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। अगर पुराना भी है अभी आपके पास तो भी कोई समस्या नहीं है, लेकिन जब एडमिशन हो उस टाइम आपको नया वहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी। साथ में दोस्तों आपका जो गैप सर्टिफिकेट है वो उन्हीं को चाहिएगा जिन्होंने ड्रॉप ले रखा है, और वो भी कुछ कुछ कॉलेजों में ही नीड होती है, हर एक कॉलेज में वो नहीं चाहिए होता है। और उसके लिए दोस्तों मैंने एक वीडियो बना रखी है कि गैप सर्टिफिकेट आप कैसे बनवा सकते हैं। एक फॉर्म है, आपको वो फिल करना है और किसी भी कोर्ट कचहरी में जा कर के वहाँ से एक नोटरी की मोहर आपको लगवा के लानी है और साथ में दोस्तों आपको सौ रुपये वाला स्टाम्प पेपर जो है उस पर लगाना है, बस यही आपको करना है। साथ में दोस्तों आपके फरवरी स्टार्ट हो गया है, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म के लिए कोई भी नोटिफिकेशन आपको देखने को नहीं मिली है दोस्तों। तो ये हो सकता है कि मिड फरवरी तक आए और आपका एग्ज़ाम जो है दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली 11 जून को जो है दोस्तों हो सकता है। अभी तक कयास लगाए जा रहे हैं, टाइम्स ऑफ India ने जो है एक बार आर्टिकल में ये लिखा था और हो सकता है दोस्तों कि सात मई को ही हो जाए, लेकिन चांस बहुत कम है। आप जो है अपनी तैयारी मई को लेकर ही कीजिएगा दोस्तों, लेकिन जहां तक आइडिया है आपका एग्जाम जून में ही होने वाला है। बाकी दोस्तों आपको हर एक जानकारी हम आपको अपने चैनल पर देते रहेंगे। आप चैनल से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपको कॉलेज भी हम कम नंबर में दिलाने की कोशिश करते हैं, बहुत कम बजट के अंदर दोस्तों, और ऐसे ऐसे कॉलेजों की लिस्ट भी आपको प्रोवाइड करवाते हैं जहां पर फीस जो है ना के इक्वल होती है, कट ऑफ भी ठीक ठाक रहती है दोस्तों। तो आप चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कर दें। Thank you.